और मेरे सहयोगी कुमार गौरव मेरे साथ सीधा जुड़े हुए हैं। कुमार गौरव, प्रमोद तिवारी की अगर हम बात सुने तो जिस तरह से उन्होंने कहा कि पहले जा नहीं रहे थे, अपील कर नहीं रहे थे, तो लगातार सत्ता पक्ष ये सवाल उठा रहा था कि आखिर क्यों राहुल गांधी अपील नहीं कर रहे, अब जा रहे हैं तो लाव लश्कर और शक्ति प्रदर्शन किया जा रहा है, ये तमाम सवाल उठा रहे हैं। एक तरह से ये भी कह रहे हैं कि न्यायपालिका पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहा है, कर रही है कांग्रेस।
देखिए, जाहिर तौर पे ये एक बड़ा मुद्दा बीजेपी और कांग्रेस दोनों के हाथ लगा है। बीजेपी इसको अपने तरीके से राजनीतिक तौर पे बनाना चाहती है कि पहले राहुल गांधी इतने दिनों तक शांत रहे, 24 घंटे तक बैठे रहे, अगर 24 घंटे घंटे के अंदर कन्विक्शन पे स्टे ले आते किसी कोर्ट से, किसी कोर्ट में जाते और वहाँ से कन्विक्शन पे स्टे मिलता तो उनकी सदस्यता लोकसभा की नहीं जाती। और जाहिर तौर पर अब 10-12 दिन का वक्त बीते, बीता है, आज कांग्रेस पार्टी यानी राहुल गांधी अपील करने जा रहे हैं सूरत की कोर्ट में, तो जाहिर तौर पे एक बीजेपी को मौका मिला है, चूँकि तीन मुख्यमंत्री जा रहे हैं, उनके साथ बाकी तमाम तामझाम जो कार्यकर्ता हैं, कैडर हैं, वो जाता है। अमूमन बड़े नेता का का जब इस तरह का मामला होता है, चाहे वो किसी का भी, बीजेपी का हो या कांग्रेस का, बड़ा नेता जाता है, लेकिन एक मौका जहां भी एक दूसरे के खिलाफ दोनों पार्टियों को मिलता है, वो इस मौके का फ़ायदा ज़रूर उठाते हैं, बयानबाजी करने में उसका इस्तेमाल करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और उसी का नतीजा आप देखिए कि राहुल गांधी के मुद्दे को लेकर या इससे पहले जेपीसी डिमांड को लेकर और उसके बाद बीजेपी को हाथ लगा राहुल गांधी का लंदन में दिया गया बयान, इन तमाम मुद्दों को लेकर आज लोकसभा की कार्यवाही अब आखिरी के दो तीन दिन बची है, लोकसभा और राज्यसभा दोनों की कार्यवाही, संसद की कार्यवाही अभी तक एक तरह से धुल गई है। पैंतीस बिल सरकार के पास थे, एक भी बिल पास नहीं हो पाया, सिर्फ फिनांस बिल और एप्रोप्रिएशन बिल जो था वो जो बहुत ज़रूरी थे, उसके बिना सरकार चलाने में दिक्कत आती, लोगों को तनख्वाह मिलने में दिक्कत आती, सरकारी कर्मचारियों को, वो बिल सिर्फ पास हुआ, जबकि इन दोनों बिल्स के लिए 18 घंटे का वक्त था, उसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष बजट पर चर्चा करके आम लोगों के हित के लिए कई सारे बदलाव उसमें सजेस्ट कर सकते थे और सरकार को भी एक मौका मिलता विपक्ष से सुनने का। लेकिन बीजेपी और विपक्ष कांग्रेस यानी सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों इस सत्र के में जो हंगामा हुआ उसके लिए जिम्मेवार हैं। दोनों के नेता एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी, बयानबाजी करते रहे और सदन की कार्यवाही नहीं होती, नहीं हुई। आज भी सदन शुरू होते ही 30 सेकंड से लेकर एक मिनट के अंदर दोनों सदनों का का, का कार्य जो है स्थगित कर दिया गया और दो बजे तक के लिए फिर सदन स्थगित हुआ। दो बजे फिर कार्यवाही शुरू होगी, फिर एक मिनट चलेगी, फिर अगले दिन के लिए स्थगित हो जाएगी। तो जाहिर सी बात है, एक राजनीति में चूंकि चुनावी माहौल है, तेईस में कई सारे राज्यों में चुनाव है, चौबीस में लोकसभा का चुनाव है, ऐसे में ये सत्र एक तरह से आप कह सकते हैं कि राजनीतिक दलों ने पॉलिटिकल स्टंटबाजी और पॉलिटिकल एक नैरेटिव खड़ा करने के लिए इस्तेमाल किया है। इसमें दोनों पक्षों की बात करेंगे, सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों जिम्मेवार है। और एक मौका आज बीजेपी को मिला है, चूंकि दस बारह दिन का वक्त बीत गया राहुल गांधी को जब सूरत की कोर्ट से सजा मिली थी, दो साल का कन्विक्शन हुआ और दो साल की सजा दी गई मानहानि के मामले पे। आज वो अपील करने जा रहे हैं तो बारह दिन जो राजनीति हुई इस पे, उसके अलावा राहुल गांधी की सांसदी सदस्यता चली गई, उसको लेकर सवाल लगातार बीजेपी पहले से उठा रही है कि इतने बड़े बड़े वकील हैं, आखिर क्यों जाकर सजा पर स्टे लेकर नहीं आए। लोकसभा अध्यक्ष ने, लोकसभा स्पीकर ने तो अपना काम किया जो कि कानूनी मान्यताओं के हिसाब से है। जैसे ही कन्विक्शन होता है सदस्यता उनको रद्द करना पड़ता है, नोटिफिकेशन होता है।
ठीक।
वहीं विपक्ष ने आरोप लगाया।
और देखिए इस बीच।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.